तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मेरे पास एक infinix का मोबाइल है जिनमें कि पैटर्न लॉक लगा हुआ है, जो कि मैंने लगा के भूल चुका हूँ, जल्दीबाजी में चेंज कर रहा था। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं infinix का मोबाइल है। अगर आपके पास भी infinix का कोई सा भी मॉडल का अगर फ़ोन है, नया हो या पुराना टाइप, अगर पासवर्ड पैटर्न पिन कोई सा भी लॉक लगा के भूल चुके हैं तो कैसे लॉक को हटाना है बिल्कुल आसानी से। तो सबसे पहले आप ट्राई कर लीजिए खुद से अपने हाथों से, तो याद करने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं हो रहा, बार बार सेकंड चल रहा है, तो यहाँ पे इस फ़ोन का लॉक हटाने के लिए तो सबसे पहले इस फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है। स्विच ऑफ करने के लिए यहाँ पे पावर बटन को कुछ सेकंड दबा के रखिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेंगे पावर ऑफ, तो इस पर मैं दबा देता हूँ। तो किसी किसी में दबाने के बाद ऑफ हो जाते हैं। यहाँ पे प्रेस करना होता है तीन सेकंड और यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ोन बिल्कुल पावर ऑफ हो चुका है। अब यहाँ पे मेन फंडा यहीं पे है। अगर यहाँ पे अगर आप सही से नहीं कीजिएगा तो आपका लॉक बिल्कुल नहीं हटेंगे। तो यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम प्लस बटन को दोनों को एक साथ बराबर तरीके से दबाना है। जैसे कि देख सकते हैं मैं दबा के रखा हूँ कुछ सेकंड। तो इस प्रकार से infinix का लोगो आएंगे तो छोड़ के फिर से वॉल्यूम प्लस बटन को दबा देना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं लोगो आ जाएंगे नो कमांड का। तो यहाँ पे सही से आप ध्यान से देखिएगा कि किस प्रकार से मैं यहाँ पे रिकवरी मोड लाता हूँ। तो यहाँ पे आप हो सकता है आप यहाँ पे सही से प्रोसेसिंग नहीं कर सकते हैं, तो ध्यान से कीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट आप भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पावर बटन और वॉल्यूम प्लस बटन को इस प्रकार से पावर बटन और वॉल्यूम प्लस बटन आगे पीछे करके बटन को दबाना है। पहले पावर बटन, उसके बाद वॉल्यूम प्लस बटन। तो किसी किसी फ़ोन में एक बार दबाने से आ जाते हैं, इसमें देख सकते हैं काफ़ी बार दबाने के बाद इस प्रकार से एंड्रॉयड रिकवरी का मोड ऑप्शन आया है। तो इस प्रकार से आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में लिखा हुआ है साफ साफ देख सकते हैं वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट। तो इस पे आ जाना है। आने के लिए यहाँ पे वॉल्यूम माइनस बटन यानी कि आवाज़ को घटाने वाला बटन को दबाइए और नीचे आ जाइए वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट। तो इस पे आने के बाद एक बार पावर बटन को दबा देना है। जैसे पावर बटन को दबाएंगे तो फिर से यहाँ पे नीचे आ जाना है फैक्ट्री डाटा रीसेट पे। आने के बाद पावर बटन को दबा देना है और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में wipe data format data formatting data. तो यहाँ पे कुछ सेकंड प्रोसेसिंग चलेंगे। तो यहाँ पे अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जब तक यहाँ पे कंप्लीट शो नहीं करेंगे तब तक आपको कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं डाटा वाइप कंप्लीट, तो ये कंप्लीट हो चुका है ये प्रोसेसिंग। अब यहाँ पे रिबूट सिस्टम नाउ पे आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं डाटा वाइप कंप्लीट हो चुका है।
तो ये आने के बाद तब यहाँ पे पावर बटन को एक बार दबाना है। देख सकते हैं यहाँ पे रिबूट सिस्टम नाम, उसी पे रहने देना है और पावर बटन को दबा देना है। दबाने के बाद यहाँ पे आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएंगे। होने के बाद फिर से आपके जो भी फ़ोन है, जो भी कंपनी का है, तो वो लोगो आ जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे infinix का फ़ोन है और इसका लोगो आ चुका है। तो यहाँ पे कुछ मिनट सेकंड लगेंगे, ये लोगो रहेंगे कुछ देर तक। तो यहाँ पे आपको इंतज़ार करना होगा। तो मैं थोड़ा सा वीडियो को फास्ट कर देता हूँ ताकि वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए। <coughs> तो यहाँ पे देख सकते हैं एक्स ओ एस का यहाँ पे लोगो आए हैं। यहाँ पे भी कुछ मिनट लगते हैं। तो यहाँ पे मैं इंतज़ार करके थोड़ा सा वीडियो को फास्ट कर दिया हूँ, स्पीड कर दिया हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो ये सारा चीज़ प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे इस फ़ोन को इंस्टॉल करना होता है। इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक कीजिए। जैसे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना होगा। सही सही आपको टिक मार के नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट your country, आप जो भी देश से हैं यहाँ पे अपना देश सेलेक्ट कर लीजिए, यानी कंट्री। तो मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पे मैं इंडिया खोज के टिक मार देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एफ आर पी भी लगा हुआ है इसमें। तो यहाँ पे मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा कि एफ आर पी को कैसे हटाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले इस फ़ोन को मैं स्टार्ट पे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इंडिया कंट्री सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे सिम डालने के लिए बोल रहा है, नेट कनेक्शन मांग रहा है ये फ़ोन। तो मैं यहाँ पे स्किप कर देता हूँ। तो आप चाहे नेट कनेक्शन इसमें दे सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे मोबाइल से हॉटस्पॉट कनेक्ट कर लीजिए अपने वाईफाई से। अगर नहीं करना चाहते हैं, अगर इसमें सिम कार्ड लगा हुआ है तो आप अपने खुद का सिम इसमें डाल लीजिए और नेट इसी से कनेक्शन कर दीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं एफ आर पी भी लगा हुआ है। तो एफ आर पी हटाने के लिए आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड याद होने की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे मैं एक वाईफाई कनेक्ट कर देता हूँ इस फ़ोन में, तो इसमें सिम नहीं है। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं एस आर बी जी, तो इसमें नेट कनेक्शन मैंने दे दिया हूँ और यहाँ पे टिक मार कर यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं गेटिंग your phone ready. तो यहाँ पे कुछ मिनट लगते हैं ये प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी समय लग रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड कर देता हूँ। तो स्पीड करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पे शो करेंगे, don't copy and next. तो यहाँ पे don't copy he click करना है, नेक्स्ट नहीं करना है। तो don't copy पे मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे सिंपल से। तो देख सकते हैं यहाँ पे don't copy.
Don't copy पे क्लिक कर दीजिए आप लोग भी। कॉपी हैज़ डाटा, डाटा नहीं पुराना डाटा इसमें हम कॉपी नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पे don't copy पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे don't copy पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चेकिंग इन्फॉर्मेशन का कुछ मिनट प्रोसेसिंग चलेंगे, चेकिंग इन्फॉर्मेशन का, और यहाँ पे स्किप कर देना है। अगर इस फ़ोन का ईमेल आईडी पासवर्ड याद है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं और डाल के नेक्स्ट कर सकते हैं। तो मुझे याद नहीं है तो मैं स्किप कर देता हूँ। तो स्किप करने के बाद यहाँ गूगल सर्विस की तरफ से यहाँ पे नोटिस आ चुका है, तो यहाँ पे स्क्रॉल कर देना है सिंपल से और एक्सेप्ट कर देना है। इसे आप पढ़ भी सकते हैं या नहीं। तो एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। ओके जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे फिर से मैं स्किप एनीवे पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं ओके और यहाँ पे स्टार्ट, जैसे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पावर बटन आठ सेकंड दबाने के बाद यहाँ पे स्विच ऑफ हो जाते हैं फ़ोन। तो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग यानी कि शो कर रहा है कुछ डेमो। तो यहाँ पे चार्जिंग का लोगो इस प्रकार से दिखाएंगे और यहाँ पे फाइनली मेरा फ़ोन बिल्कुल खुल चुका है यानी चालू हो चुका है। जो भी इसमें पासवर्ड, पैटर्न, पिन, जो भी लॉक था इनमें सारा चीज़ बिल्कुल हट चुका है। और इन फ़ोन में जो भी इस फ़ोन में फ़ोटो, वीडियो, सॉन्ग्स था वो बिल्कुल हट चुका है। तो infinix mobile ka lock, password, pattern, pin हटाने के लिए इस प्रकार से आप बिल्कुल आसानी से हटा सकते हैं अपने हाथों से। तो मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।